शायद ही कोई ऐसा घर होगा जहाँ चाय नहीं बनती होगी और चाय को बहुत ही अलग-अलग तरीके से बनाया भी जाता है। तो मैंने भी इस रेसिपी में बहुत ही अलग चाय की रेसिपी डाली है जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है और यकीन मानिए अगर एक बार ये चाय पी लिए ना तो दिन भर आपका मूड बिल्कुल ही फ्रेश रहेगा। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग तरीके से आज मैं आपको चॉकलेट वाली चाय की रेसिपी बताने वाली हूँ। वैसे तो मैंने चाय की बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है अपनी वीडियो में, मेरे वीडियो में जाके आप देख सकते हैं बहुत ही अलग तरह की चाय, जैसे पतले दूध से चाय गाढ़ा कैसे बनाएं और भी बहुत अलग-अलग तरह से चाय, कुल्हड़ वाली चाय वो भी एक रुपये में कैसे बनाएं, बहुत सारी चाय की रेसिपी मैंने डाली है, आप जाके देख सकते हैं। और इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही अलग अंदाज से, जिसे बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और मेरे घर में ये बहुत ही फेवरेट हो गई है। तो सबसे पहले आपको चाय बनाने के लिए देखिए इसका रंग, देखिए इसका रंग कितना अच्छा है। और हाँ दोस्तों, अगर इसी तरह मेरे चैनल में आप बने रहते हैं तो एक लाइक ज़रूर करें अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो, और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं दूध, ये देखिए आपको दूध लेने हैं, थोड़े गाढ़े वाले दूध है मेरे पास आज, आप देख सकते हैं ये डेयरी वाले दूध है। अब मैं इसमें और भी taste बढ़ाने के लिए डालूंगी डेयरी मिल्क, लेकिन कब डालना है, कैसे डालना है, ताकि ये बिल्कुल बॉर्नवीटा जैसे भी ना लगे और चाय का taste भी आए। तो सबसे पहले आपको डाल देने हैं चाय पत्ती। ये देखिए चाय पत्ती आप जो भी लेते हैं घर में नॉर्मल सी आप उसे ले सकते हैं। और एक कप के करीब मैंने इसमें चाय बनाई है, तो ये लगभग आधा कप के करीब मैंने इसमें डाला है पानी और लगभग आधा कप से थोड़े ज़्यादा होंगे मेरे दूध की क्वांटिटी। और इसे अच्छी तरह से ये देखिए मैंने गैस में चढ़ा दिया है और गैस में अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ दिया है। अब इसमें चॉकलेट, चॉकलेट कितना डालना है ये भी आपको ज़रूरी है। तो आपको ये देखिए मेरे दस रुपये के पैकेट वाले चॉकलेट है, तो इसमें मैं तीन डालूंगी, तीन क्यूब कट करूंगी और तीन क्यूब को डालूंगी, तो मतलब ये तीन कप मेरे चाय आराम से इसमें बन जाएंगे। फिर मैंने मिलाया है स्वाद अनुसार चीनी, क्योंकि चॉकलेट भी थोड़ी मीठी है तो मैंने चीनी बहुत ही हिसाब से मिलाया है। और ये देखिए चाय मेरे अच्छी तरह से खौल रहे हैं, तो इसमें मैंने एक चम्मच लिया है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर दे ताकि ये चाय पत्ती का जो रंग है वो अच्छा है। अगर आपके पास इलायची है तो इलायची डाल सकते हैं, नहीं तो आप दालचीनी भी ले सकते हैं, दोनों में से कोई भी एक चीज़ डाल ले। और अगर दोनों नहीं है तो आप अदरक को भी थोड़ा सा डाल सकते हैं और अच्छी तरह से मिक्स करना। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये उबाल लेना है आपको। और गैस की फ्लेम कभी तेज़ करनी है कभी लो करनी है। मैंने चाय बनाने की पूरी तरकीब बताई है, आप जाके देख सकते हैं। अब मैंने ये देखिए चॉकलेट वाले तीन क्यूब तोड़ रही हूँ और चाय बनने के बाद आपको सभी क्यूब को ये देखिए मैंने तीन क्यूब डाला है, क्योंकि मेरे चाय एक कप थे तो मैंने तीन क्यूब डाला है। और अच्छी तरह से इसे फिर से उबाल लेना जब तक ये चॉकलेट अच्छी तरह से गल ना जाए। और जैसे जैसे उबालेंगे ना इसका कलर काफ़ी अच्छा आने लगेगा चाय का, आपको खुद लगने लगेगा कि चाय हमारी बहुत ही टेस्टी बनी होगी। और ये देखिए चाय का कप कलर देख सकते हैं बहुत ही चेंज हो जाती है और बिल्कुल ही अमेजिंग लगी मुझे, ये काफ़ी पसंद आई। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगती है ये चाय। और ये देखिए जैसे जैसे खौल रही है दो से तीन मिनट इसे अच्छी तरह से फिर से उबालना है और चाय को मैंने छान लिया है। ये देखिए आप कलर देख सकते हैं, इसका कलर से ही आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि चाय कितनी टेस्टी बनी होगी।
तो बस फटाफट जाइए किचन में और अपने लिए एक कप बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग चाय बना लीजिए। और इसे और भी टेस्टी करने के लिए मैंने डाला है थोड़ा सा मलाई, ये देखिए दूध के ऊपर की मलाई है, मैंने उसे मिक्स कर दिया, इससे इस चाय का taste काफ़ी बढ़ गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।